आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण के चिन्ह परिपाटी यानी कि sign convention को पढ़ने वाले हैं। जब आप न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बनाते हैं तो वहां पर भी आपको दो टाइप का दर्पण मिलता है, एक उत्तल दर्पण और एक अवतल दर्पण। तो आप देखे होंगे जब क्वेश्चंस बनाते हैं तो वहां पर यू का मान, भी का मान, एफ का मान, आर का मान, एच डैश एच, ये सब का मान मतलब दिया हुआ रहता है और हमें वहां पर एक साइन लिखना पड़ता है, यानी कि एक चिन्ह लिखना पड़ता है। कहीं पर साइन प्लस होता है तो कहीं पर साइन माइनस होता है, जो मतलब आपको मतलब एक बहुत ही मतलब बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है वहां पर, मतलब आप समझ ही नहीं पाते हैं कि आपको कहां पे क्या करना है, कहां पर आपको प्लस लगाना है, कहां पर आपको माइनस लगाना है। कहीं पर आप देखेंगे तो एफ का मान माइनस हो जाता है, कहीं पर एफ का मान प्लस हो जाता है, कहीं पर भी का मान माइनस होता है, कहीं पर भी का मान प्लस हो जाता है। बात समझ में आ रहा है? कहीं पर एच का मान प्लस होता है, कहीं पर एच का मान माइनस, या फिर जो भी हो, मतलब जो भी हो, मतलब समझेंगे, मतलब कहां पर माइनस होगा, कहां पर प्लस होगा। अभी मतलब समझिए कि फिलहाल अभी हमको कुछ भी नहीं पता है कि कहां पर क्या होगा, इतना तो क्लियर है। लेकिन यहां पर मैं आपको जो कंसेप्ट देने वाला हूं ना, इस तरह का कंसेप्ट आपको आज तक कोई नहीं बताया होगा। एकदम सिंपल तरीके से मैं आपको समझाऊंगा। अगर आप अपनी किताब को खोल कर देखेंगे तो ये चित्र आपको देखने को मिलेगा, मतलब इससे आपको कुछ कुछ चीजें तो यहाँ से क्लियर हो जाता है, लेकिन मतलब सब कुछ यहाँ से मतलब आपको समझ में नहीं आता है, सब कुछ यहां से आपको समझ में नहीं आएगा। तो यहां पर आज का जो ये वीडियो होने वाला है, यहां पर मैं आपको एकदम बहुत ही सिंपल तरीके से समझाने वाला हूं। सबसे पहले तो मैं आपको एक मतलब ट्रिक बता देता हूं। ट्रिक एक्चुअल में कुछ नहीं है, मतलब इस चीज को अगर आप याद रखेंगे तो आप चिन्ह को कभी जिंदगी में मतलब गलत नहीं करेंगे, आप आसानी से बता सकते हैं। तो पहले तो मैं आपको बता दूंगा कि मतलब आपको किस प्रकार से याद रखना है, फिर मैं कंसेप्ट बताऊंगा कि इसका कंसेप्ट क्या होता है, इसका ट्यूटोरियल क्या है, कि किस प्रकार से ये चीज होता है। तो चलिए सबसे पहले मैं आप बात करता हूं कि आपको किस प्रकार से याद रखना है। तो देखिए, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे पास दो प्रकार का दर्पण होता है। एक दर्पण हमारा होता है अवतल दर्पण, ठीक है। पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं अवतल दर्पण के ऊपर। अवतल दर्पण और अवतल दर्पण हमारा कुछ इस प्रकार से होता है, इसको तो आप जानते ही होंगे। अवतल दर्पण हमारा क्या होता है, कुछ इस प्रकार से होता है। आप एक चीज याद रखिएगा, ये जो अवतल दर्पण होता है ना, इसमें सिर्फ और सिर्फ हमारा एच का मान प्लस होता है, एच का मान प्लस होता है, और बाद बाकी जो भी होता है, एफ हो गया, आर हो गया, ठीक है, यू हो गया, भी हो गया, एच डैश हो गया, मतलब सबके सब क्या होगा, माइनस होगा, मतलब बाद बाकी माइनस होगा। इस चीज को आप याद रख सकते हैं। देखिए कितना सिंपल तरीका मैं आपको बता रहा हूं, बाद बाकी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। मतलब ये कैसे होगा अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है। ऐसे नहीं कि आपको मैंने जो बता दिया आपने याद कर लिया, कैसे होता है इस चीज को भी हम लोग डिस्कस करेंगे अभी। ये तरह अवतल दर्पण का बात। अगर हम लोग बात करें उत्तल दर्पण के ऊपर, उत्तल दर्पण, तो उत्तल दर्पण में देख लेते हैं। और इस चीज को आप जानेंगे ना तभी आप न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बना सकते हैं, नहीं तो आप जिंदगी में कभी भी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस नहीं बना पाएंगे। और उत्तल दर्पण हमारा कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक है, उत्तल दर्पण हमारा कुछ इस प्रकार से होता है।
समझिए एकदम अच्छे तरीके से। और यहाँ पर, यहाँ पर जो ये उत्तल दर्पण होता है ना, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यू का मान हमारा माइनस होता है। यहाँ पर यू का मान हमारा क्या होता है, माइनस होता है। बाद बाकी सबका मान, बाद बाकी सब क्या होता है, प्लस होता है। आप याद रखिएगा सर, यहाँ पर देखिए यही चीज आपको याद रखना है। अगर आप पूरा चिन्ह परिपाटी अगर नहीं भी पढ़ते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बस आप ये अगर दो चीज याद रख लेते हैं ना तो आपका सारा काम खत्म, आपको उतना कंसेप्ट भी नहीं समझना है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा एक्चुअल में होता क्या है। तो अवतल दर्पण में आपका क्या होता है, केवल और केवल H प्लस होता है, बाद बाकी सब माइनस होता है। उत्तल दर्पण में क्या होता है, U माइनस होता है, बाद बाकी सब प्लस होता है। अब कैसे होगा, क्या होगा, इस चीज को अभी हम लोग समझेंगे। इस चीज को समझने से पहले आप सबसे पहले इन किरण आरेखों को देख लें। यहाँ पर ये किरण आरेख है, ये हमारा अवतल दर्पण का किरण आरेख है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और अवतल दर्पण में छह किरण आरेख बनता है, कुछ इस प्रकार से किरण आरेख बनता है, आप इस चीज को देख सकते हैं। क्लियर है। अब देखिए जब भी हम लोग किरण आरेख बनाते हैं ना, जब भी किरण आरेख बनाते हैं, जैसे कि ये हमारा दर्पण हो गया, ये हमारा दर्पण हो गया, मान के चलिए ये हमारा शरीर है, ये हमारा शरीर है और हमारा दो हाथ होगा, एक हाथ हमारा इधर होगा, एक हाथ हमारा इधर होगा। क्लियर है, दो हाथ होता है ना, एक हाथ हमारा इधर होता है और एक हाथ इधर होता है। तो आप एक चीज याद रखिएगा, इस साइड जो होता है ना, इस साइड, इस साइड को हम लोग क्या बोलते हैं, बायां साइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, बायां, क्योंकि एक हाथ हमारा इधर होगा तो बायां वाला हाथ इधर होगा और ये हमारा दायां साइड होता है। ठीक है, इधर हमारा क्या होता है, बायां साइड होता है, इधर हमारे क्या होता है, दायां साइड होता है। मतलब दोनों दर्पण का भी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। अब देखिए ये जो दर्पण है ना, ये इस प्रकार से है। आप हमेशा याद रखिएगा जो परावर्तक पृष्ठ होता है ना वो दाएं ओर होता है। परावर्तक पृष्ठ किधर होता है, दाएं ओर। देखिए ये जो है ना, ये डंडी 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 दिया है, इसको बोलते हैं परावर्तक पृष्ठ। तो परावर्तक पृष्ठ हमेशा दाएं ओर होता है। यहाँ पर उत्तल दर्पण है तो यहाँ पर दायां और ये वाला है, देखिए इस साइड में इसका परावर्तक पृष्ठ है। मतलब परावर्तक पृष्ठ जो होता है वो हमेशा दाएं ओर होता है। और जो वस्तु हम लोग रखते हैं ना, वस्तु को, वस्तु को हमेशा हम लोग बाएं ओर रखते हैं। किधर रखते हैं, तो बाएं ओर। चाहे कोई भी दर्पण रहे, अवतल दर्पण रहेगा फिर भी वस्तु को हम लोग इस साइड में ही रखेंगे, उत्तल दर्पण रहेगा फिर भी वस्तु को हम लोग इस साइड में ही रखेंगे। इस बात को आपको याद रखना है। बस खाली वस्तु वाला कंसेप्ट आप अभी याद रखिए ना कि वस्तु को हम लोग कहाँ रखते हैं, तो बाएं ओर रखते हैं। देखिए साइन एकदम सिंपल तरीके से आप अभी सीख जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको ना तो रटना है ना कुछ करना है, कुछ नहीं करना है। तो ये किरण आरेख, छह किरण आरेख यहाँ पर बनता है और हर केस में हम लोग वस्तु को बाएं ओर रखेंगे, चाहे उत्तल दर्पण हो चाहे अवतल दर्पण हो। क्लियर है। चलिए अब सिंपल सा ये तो चित्र आपने देख लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इन चित्रों की मदद से अगर आप देखना चाहें तो इस चीज को समझिए। देखिए यहाँ पर वस्तु को हमने इस प्रकार से लिया हुआ है, इस प्रकार से हमने तीर को इधर लिया है, ये वस्तु है, वस्तु को हम लोग बिंब भी बोलते हैं। और इसका जो प्रतिबिंब बना है देखिए कुछ इस प्रकार से बना है, मतलब इस प्रकार से बना है। मतलब वस्तु को हमने लिया था ऐसे और जो प्रतिबिंब बना ये बना ऐसे, मतलब उल्टा बना। इसे यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पर हमने वस्तु को लिया है कुछ इस प्रकार से और जो प्रतिबिंब बना है ये नीचे की ओर देखिए कुछ इस प्रकार से बना है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे देखिए वस्तु को यहाँ पर लिया गया है और यहाँ पर प्रतिबिंब कुछ इस प्रकार से बना है। मतलब वस्तु को हम लोग ए बी से डिनोट करते हैं और जो प्रतिबिंब बनता है उसको हम लोग ए डैश बी डैश से डिनोट करते हैं। अभी सब कुछ क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अब हम लोग मेन मुद्दा पे आते हैं, जो चीज हमको समझना है यहाँ पर। इस चीज को आप ध्यान से देखिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा।
यहां पर हमने क्या किया है, एक दर्पण ले लिया है। ये कौन सा दर्पण है हमारा, तो ये हमारा एक अवतल दर्पण है। क्लियर है सर? एक कौन सा दर्पण है, अवतल दर्पण। आप एक चीज को देख लीजिए, एकदम अच्छे तरीके से समझ जाएंगे आप। ये हमारा कौन सा दर्पण है, अवतल दर्पण है। ठीक है, ये हम लोग अवतल दर्पण पर डिस्कस कर रहे हैं, अवतल दर्पण। अब देखिए, अभी फिलहाल अभी हम लोग मान के चल रहे हैं, जैसे कोई भी दर्पण होगा, ये हमारा क्या होता है, ध्रुव होता है, हमने पी बना दिया है ध्रुव। ये जो हमारा ये जो लाइन होता है ना, ये लाइन, इस लाइन को हम लोग बोलते हैं मुख्य अक्ष। ये सब आप जानते होंगे, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, मुख्य अक्ष बोलेंगे। अब ये मुख्य अक्ष में ये जो हमारा है ना, ये सी, ये जो सी होता है, सी को हम लोग बोलते हैं वक्रता केंद्र। क्योंकि अगर इसको जैसे कि ये हमारा अवतल दर्पण कुछ इस प्रकार से है, अगर इसको अगर हम लोग मिला देंगे तो ये कुछ इस प्रकार से मिल जाएगा, तो इसका तो एक केंद्र होगा ही ना, तो इसका जो एक केंद्र होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वक्रता केंद्र, जिसे हम लोग सी से डिनोट करते हैं। तो ये हमारा सी हो गया। ये जो एफ आप देख पा रही हैं, इसको हम लोग बोलते हैं मुख्य फोकस। इसको क्या बोलते हैं, मुख्य फोकस। देखिए सिंपल सा आप समझना है आपको। पी को बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ध्रुव बोलते हैं। ये जो आप लाइन देख पा रहे हैं, इस लाइन को हम लोग बोलते हैं मुख्य अक्ष। यहाँ पर ये जो केंद्र है बना हुआ, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वक्रता केंद्र, जिसे सी से डिनोट किया जाता है, और इसको हम लोग बोलते हैं मुख्य फोकस। अब यहाँ से जो मैं आपको चीजें बताऊंगा आप ध्यान समझिए। यहाँ पर हमने क्या किया है, कोई एक वस्तु ले लिया है ए बी, ये हमारे क्या है, ए बी क्या है, वस्तु है, या फिर आप इसको बिंब भी बोल सकते हैं। और जो वस्तु की लंबाई या फिर आप ऊंचाई बोलिए, कोई दिक्कत नहीं, आप वस्तु की लंबाई भी बोल सकते हैं या फिर वस्तु की ऊंचाई भी बोल सकते हैं, या फिर बिंब की ऊंचाई बोलिए या फिर बिंब की लंबाई बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो बिंब की ऊंचाई या फिर बिंब की लंबाई है, इसको हम लोग एच से सूचित करते हैं, यानी कि एच से डिनोट करते हैं, जिसको हमने एच से डिनोट कर दिया। क्लियर है? अब इधर आइए, ये देखिए ए डैश और बी डैश हमारा ये क्या बना है, प्रतिबिंब बना है, यानी कि इमेज बना है। और जो प्रतिबिंब की लंबाई या फिर प्रतिबिंब की जो ऊंचाई होता है उसको हम लोग एच डैश से सूचित करते हैं। तो इसको हमने एच डैश लिख दिया। अब देखिए किसी भी चीज का अगर हम लोग माप करेंगे तो माप हम लोग करते हैं ध्रुव से। कहां से करेंगे, ध्रुव से। तो पी से जो एफ के बीच का ये जो दूरी होता है, मतलब पी से मुख्य फोकस के बीच का जो दूरी होगा, इसको हम लोग फोकस दूरी बोलते हैं, इसको छोटा हाथ का एफ से हम लोग सूचित करते हैं। अब ये जो P है, P से लेकर ये जो A डैश बी डैश यानी क्या है, ये प्रतिबिंब है। तो प्रतिबिंब का जो दूरी होगा, प्रतिबिंब का दूरी देखिए P से हमने कहां तक, ये प्रतिबिंब का दूरी का बात कर रहे हैं यहां तक, ठीक है, इसको प्रतिबिंब दूरी बोलते हैं और इसको हम लोग V से सूचित करते हैं। और P से लेकर ये जो C तक का दूरी है, C को हम लोग क्या बोलते हैं, वक्रता केंद्र बोलते हैं। और P से लेकर यहां तक का जो दूरी होगा इसको हम लोग वक्रता त्रिज्या बोलते हैं, जिसको हम लोग R से सूचित करते हैं। अभी जो P से लेकर यहां तक, मतलब ये जो वस्तु है या फिर बिंब आप बोलिए, बिंब बोलिए, वस्तु बोलिए, दोनों एक ही चीज है। तो जो वस्तु की दूरी होगी या फिर बिंब की जो दूरी होगी उसे हम लोग यू से सूचित करते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, यू बोलते हैं। इतना क्लियर है, समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए एकदम प्रेम से समझिए, प्रेम से समझिए। यहां पर आप, यहां पर जो एफ है, यहां पर जो एफ है, एफ को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस दूरी बोलते हैं। आपको क्या बोलते हैं, फोकस दूरी, ठीक है, आप क्लियर हो गया। आर, आर को क्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्या, क्लियर है।
अब यहां पर देखिए हमें एक u मिला है, एक v मिला है। U बराबर होता है बिंब दूरी या फिर बिंब की दूरी, जो आप बोलें बिंब की दूरी, ठीक है, या फिर बिंब के जगह पे हम लोग वस्तु भी बोल सकते हैं, जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि वस्तु की दूरी, कोई दिक्कत नहीं, आप जो बोलेंगे बिंब की दूरी बोलेंगे फिर भी चलेगा, वस्तु की दूरी बोलेंगे फिर भी चलेगा, ठीक है। ये यू हो गया। भी, भी मतलब क्या हो गया, प्रतिबिंब की दूरी। भी मतलब क्या हो गया, प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी। यहां पर हमारे पास एक एच है, एच को हम लोग क्या बोलते हैं, ये जो बिंब है, बिंब की ऊंचाई या फिर लंबाई, जो आप बोले तो बिंब की ऊंचाई, तो बिंब की ऊंचाई हो गया ये एच। और ये एच डैश क्या है, तो एच डैश है प्रतिबिंब की ऊंचाई, प्रतिबिंब की ऊंचाई, प्रतिबिंब की ऊंचाई। यहां तक क्लियर हुआ। लेकिन जो चीज मैं आपको बताने वाला हूं अभी तक मैंने आपको नहीं बताया है, चलिए अब मैं आपको समझा देता हूं। इसको तो आप फटाफट नोट डाउन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग चलते हैं सीधे चिन्ह के ऊपर, किसका चिन्ह क्या होता है। मैं एक बार इरेज कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, तो आप फटाफट नोट डाउन कर लीजिए, जो जो आपको लिखना है आप लिख सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे इसके चिन्ह के ऊपर कि इसका चिन्ह आप किस प्रकार से फाइंड करेंगे। देखिए सिंपल सा फंडा है, आपको तो ग्राफ बनाना आता होगा। ये हमारा एक्स अक्ष होता है, ये हमारा वाई अक्ष होता है, क्लियर है। इधर हमारा एक्स होता है, इधर हमारा एक्स डैश होता है, ऊपर में हमारा वाई होता है, तो नीचे में हमारा क्या होता है, वाई डैश होता है। और जब कभी हम लोग संख्या लिखते हैं इधर क्या होता है, प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन, इस प्रकार से लिखते हैं। ऊपर में भी हम लोग क्या लिखते हैं, प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन, प्लस ऐसे करके लिखते हैं। इधर हम लोग कैसे लिखते हैं, तो माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन ऐसे करके लिखते हैं। आप सिंपल से देखिए ना, आप इस चीज़ को समझिए जो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर। जैसे अगर हम लोग यहाँ पर एक ग्राफ बनाए तो हम लोग यहाँ पर हमारे क्या होता है, जीरो होता है। इधर हम लोग लिखते हैं ना एक दो तीन, ऊपर में लिखते हैं एक दो तीन, इधर हम लोग लिखते हैं माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, नीचे लिखते हैं माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन। तो देखिए ये सब नीचे हम लोग हमारा माइनस होता है, इस साइड में भी हमारा माइनस होता है, ऊपर की ओर जाएंगे तो प्लस होगा, इधर अगर जाएंगे तो क्या होगा, प्लस होगा। बस यहाँ पर जो एक्चुअल में जो ग्राफ है ना, बस ग्राफ का यहाँ पर आपको कंसेप्ट लगा देना है। मतलब ग्राफ का कंसेप्ट से आप इस चीज को समझिए। मैं इधर बना देता हूँ, ग्राफ के कंसेप्ट से समझिए। अगर आपको इधर जाना है तो क्या होगा, प्लस होगा। आपको अगर इधर आना है तो क्या होगा, माइनस होगा। अगर आपको ऊपर जाना है तो क्या होगा, प्लस होगा। अगर आपको नीचे आना है तो क्या होगा, माइनस होगा। बस सिंपल सा जो ग्राफ होता है, हम लोग ग्राफ बनाते हैं ना, छोटे से हम लोग ग्राफ बनाते हैं, तो ग्राफ किस तरह से बनाते हैं, इधर हमारा सारा का सारा प्लस वाला वैल्यू होता है, ऊपर की ओर भी सारा का सारा प्लस वाला वैल्यू होता है, इधर आएंगे तो माइनस वाला वैल्यू होगा, नीचे की ओर आएंगे तो माइनस वाला वैल्यू होगा। अब देखिए, अब यहाँ पर आप इस चीज को समझिए, जैसे कि ये जो पॉइंट है ना, इसको इसको हम लोग मुख्य अक्ष अभी फिलहाल मान के चलते हैं। और मान के चलिए अगर हम लोग यहाँ पर इस प्रकार से अगर एक ग्राफ ड्रॉ करें कुछ इस प्रकार से, इस लाइन को भी अगर हम लोग इधर बढ़ा देंगे तो देखिए हमारा लाइन देखने में कैसा लग रहा है। क्लियर, सिंपल सा समझिए, प्रैक्टिकली समझिए। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा यहाँ पर कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको मैं अच्छा समझा पाऊँ। तो इधर जो होगा, इधर मतलब ये देखिए ये हमारा ओ का काम कर रहा है, जैसे यहाँ पर ओ होता है ना, ओ, ठीक है, तो मतलब ये यहाँ पर ओ का काम हो रहा है ये। अब इधर जो होगा ये सब के सब क्या होगा, प्लस वाला होगा। अब यहाँ पर एक डंडी है इस प्रकार से, इधर जो होगा सबका सब माइनस वाला होगा, ऊपर की ओर जो होगा सबका सब क्या होगा, प्लस होगा, और नीचे की ओर जो होगा सबका सब क्या होगा, माइनस होगा। क्लियर है।
अब देखिए इसके इधर तो हमारा कुछ भी नहीं है, इसके इधर तो हमारा कुछ भी नहीं है, और इसके इधर देखिए सब कुछ है। हमारा एफ भी इधर ही है, वी भी इधर ही है, आर भी इधर है और यू भी इधर ही है, मतलब इस साइड है, इस साइड, इस ओर है, इस ओर देख लीजिए आप ध्यान से, सब के सब हमारा इस ओर है, एफ भी, वी भी, आर भी और यू भी, मतलब एफ, ठीक है, एक एफ है, एक वी है, एक आर है और एक यू है, मतलब सारा का सारा हमारा इस ओर है ना, और इस ओर क्या होता है सर, माइनस होता है, तो ये सब के सब क्या हो जाएंगे यहाँ पर, माइनस हो जाएंगे। देखिए सिंपल सा कहानी है ये, समझ में आया। एफ का भी मान माइनस होगा, वी का भी मान माइनस होगा, आर का भी मान माइनस होगा और यू का भी मान माइनस होगा। ये क्लियर हो गया। अब देखिए मतलब इस साइड में जो जो है सबका मान माइनस होगा, अगर इधर कोई रहता तो इसका मान प्लस होता, लेकिन इधर कुछ भी नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, छोड़िए। इधर जो जो था मैंने सबको माइनस कर दिया। अब जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि एफ भी आर यू हो गया। अब जैसे कि हमारे पास यहाँ पर एच डैश है एक और एक एच है, तो चलिए एच डैश और एच का आप डिस्कशन कर लेते हैं। तो एच, एच देखेंगे, देखिए ये ऊपर की ओर है, ये ऊपर की ओर है, और ऊपर की ओर होने से क्या होता है, प्लस होता है। आप देख लीजिए ऊपर की ओर अगर होगा तो प्लस, क्योंकि देखिए इस तरह का यहाँ पर तीर बन रहा है ना, इस तरह का तीर बन रहा है, ये भी ऊपर की ओर, ये भी ऊपर की ओर, तो जब भी ऊपर की ओर होगा तो क्या होगा, प्लस बनेगा, यानी एच का मान क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। एच का मान तो हो गया। अब बचा है एच डैश, एच डैश देख लेते हैं। तो एच डैश देखिए नीचे की ओर है, नीचे की ओर देखिए तीर को देखिए, तीर को आप ध्यान से, इस प्रकार से तीर है ना, तो ये नीचे की ओर है। अब नीचे की ओर होने से क्या होगा, यहाँ पर माइनस होगा, इसलिए एच डैश का मान भी क्या होता है, माइनस होता है। एच डैश का मान भी क्या होता है, माइनस होता है। कितना सिंपल, कितना सिंपल तरीके से यहाँ पर मैंने आपको बता दिया चिन्ह, कुछ भी दिक्कत नहीं है, आप समझ सकते हैं। बस आपको सिंपल सा जो ग्राफ होता है उस ग्राफ को याद रखना है, आप कहानी खत्म। आप एकदम आराम से हर एक चीज का चिन्ह पता कर सकते हैं, किस प्रकार से होगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा। क्लियर है, समझ में आया। यहाँ पर मैंने प्रतिबिंब को नीचे की ओर क्यों लिया, अगर आप सोच रहे हो, सोच रहे हैं यहाँ पर, जैसे बिंब तो हमारा ऊपर की ओर ही हम लोग लेते हैं कुछ इस प्रकार से ही, तो प्रतिबिंब नीचे की ओर क्यों बना, इसलिए यहाँ पर मैंने आपको इस ग्राफ को दिखाया था। आप देख सकते हैं क्या यहाँ पर हमने ऊपर की ओर मतलब ये तीर है, नीचे की ओर इसका मतलब बना है यहाँ पर प्रतिबिंब, यहाँ पर भी सेम टू सेम है, यहाँ पर भी सेम टू सेम है, इसीलिए, इसीलिए मैंने क्या किया, नीचे की ओर यहाँ पर हमने लिया, नीचे की ओर हमने लिया। और जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया, शुरू में क्या बताया कि जो अवतल दर्पण होता है, अवतल दर्पण, तो अवतल दर्पण में h का मान सिर्फ प्लस होता है, बाद बाकी सबका मान माइनस होता है। तो आप देख लीजिए अवतल दर्पण आपका कहां पर मैंने लिखा है, यहां पर लिखा था ना, यहां पर मैंने आपको बताया ना कि h का मान प्लस होगा, बाद बाकी सबका मान क्या होगा, माइनस होगा। सेम टू सेम हम लोग उत्तल दर्पण में भी ऐसे देख सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग उत्तल दर्पण वाला भी देख लेते हैं, थोड़ा सा हमारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसमें सिर्फ और सिर्फ u का मान माइनस होगा, बाद बाकी सबका मान प्लस होगा। तो चलते हैं अब हम लोग उत्तल दर्पण में। तो उत्तल दर्पण को पढ़ने से पहले यहाँ पर आप मतलब इसका देखिए, उत्तल दर्पण में दो ही किरण आरेख बनता है, एक हमारा ये बनता है, एक ये बनता है। तो आप दोनों किरण आरेख को तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए। अगर आप, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे किरण आरेख को, तो देखिए यहाँ पर हमारा इस प्रकार से वस्तु है और इसका जो प्रतिबिंब बना है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर छोटा जैसा बना है, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं कैसा बना है। मतलब वस्तु को भी ऐसे लिया गया है और प्रतिबिंब भी हमारा कैसे है, ऐसे ही बना है। मतलब दोनों जो तीर है किधर है, ऊपर की ओर है, दोनों तीर किधर है, ऊपर की ओर है। तो चलिए इस चीज को अभी मैं आपको समझाता हूं। देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पर मैं आपको समझा दूंगा, आप समझ जाएंगे, तुरंत समझ जाएंगे। इस प्रकार से हमारा दर्पण है, ये हमारा परावर्तक पृष्ठ है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ रहा है आपको। ये हमारा क्या होता है, ये हमारा मुख्य अक्ष होता है, यहाँ पर ये हमारा क्या होता है, पोल होता है। और मैंने शुरू में ही आपको बताया कि जब हम लोग वस्तु को लेंगे यानी कि जो बिंब को लेंगे, किधर लेते हैं, तो हम लोग हमेशा बाएं ओर, बाएं ओर लेंगे, यानी कि लेफ्ट साइड की ओर लेंगे। तो यहाँ पर भी जैसे आप देख सकते हैं वस्तु को बाएं ओर लिया गया है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर कोई भी एक वस्तु आप ले लीजिए। चलिए हमने यहाँ पर एक वस्तु ले लिया, ये हमारा मान के चलिए एक, एक सेकंड अच्छे से बना देते हैं। ये हमारा एक वस्तु है जिसका नाम है ए और बी, क्लियर है। ये हमारे पास क्या है, एक वस्तु है। और वस्तु का जो ऊंचाई होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एच बोलते हैं। ये हमारा एच हो गया। और पी से लेकर, पी से लेकर वस्तु का जो दूरी होता है, ठीक है, मतलब बिंब दूरी बोलिए या फिर वस्तु की दूरी बोलिए, इसे हम लोग यू बोलते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, यू हो गया। इतना तो क्लियर है, समझ में आ रहा है। अब जैसे कि ये पी है, जिसका तो कहीं ना कहीं तो एक केंद्र होगा ही। चलिए हम लोग मान के चलते हैं कि मान के चलिए ये हमारा क्या है, इसका केंद्र है, तो केंद्र को हम लोग सी बोलते हैं। यहाँ पर इसका एक मुख्य फोकस भी होगा जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एफ बोलते हैं। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर जैसे बना है ना, तो इसी प्रकार से कहीं पर भी हमारा क्या बनेगा, इसका इमेज बनेगा। जैसे इस प्रकार से बना है ना, ऐप से पहले ही बन गया है। अब आप कहीं पर भी बनाकर समझ लीजिए, एक सेकंड रुकिए, मैं आपको अच्छे से ही बता देता हूँ, ठीक है, अच्छे से ही बता देता हूँ। यहाँ पर हमारा एफ है, एफ हमने ले लिया। अब देखिए एफ के पहले यहाँ पर हमारा, यहाँ पर इसका बना है प्रतिबिंब कुछ इस प्रकार से, ठीक है। ये हमारा रह गया ए डैश और ये हमारा हो गया बी डैश। क्लियर है। अब यहां से हम लोग क्या करेंगे, सबका मतलब मान लिख लेते हैं। अब पी से, अब ये हमारे क्या है, प्रतिबिंब है, और प्रतिबिंब की दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, भी बोलते हैं। तो यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस होगा ये भी हो जाएगा। और पी से जो मुख्य फोकस का जो दूरी होगा इसको हम लोग क्या बोलेंगे, छोटा हाथ का एफ बोलते हैं, फोकस दूरी बोलते हैं, इसी को तो बोलते हैं। और पी से लेकर सी तक का बीच का जो दूरी होगा इसको हम लोग बोलते हैं वक्रता त्रिज्या, जिसको हम लोग लिखेंगे आर। क्लियर है, सब कुछ हमने लिख दिया। और ए डैश बी डैश ये हमारे क्या है, प्रतिबिंब की ऊंचाई, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एच डैश बोलते हैं, बोलते हैं ना। ये सब तो चीज मेरा होता ही है। चलिए अब हम यहाँ से हम लोग साइन को देख लेते हैं, एकदम ध्यान से समझिए, आपको समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप एकदम आसानी से एकदम अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। देखिए समझिए, यहाँ पर जैसे मैंने आपसे क्या कहा था, इस प्रकार से इस चीज को आप सम, आपको समझना है। इधर जाएंगे तो क्या होगा, प्लस होगा, ऊपर जाएंगे तो प्लस होगा, लेफ्ट साइड आएंगे तो माइनस होगा, नीचे की ओर जाएंगे तो माइनस होगा। बस सिंपल सा इसी चीज को आप यहां पर गौर कीजिए। चलिए मैं यहां पर इसको कंप्लीट ड्रॉ कर देता हूं। ये हमारा नीचे की ओर हो गया, ये हमारा ऊपर की ओर हो गया, ये हमारा लेफ्ट साइड में हो गया, ये हमारा राइट साइड में हो गया। क्लियर है। इधर जो होगा ये हमारा प्लस होगा, ऊपर की ओर जो होगा ये भी प्लस होगा, इस साइड में जो होगा ये माइनस होगा, नीचे की ओर जो होगा ये भी माइनस होगा। तो आप देख लीजिए, देख लीजिए, मतलब P के इस साइड हमारा क्या है, U है। U किस ओर है, इस ओर है ना, इसलिए U का मान क्या होता है, माइनस होता है। U का मान क्या होता है, माइनस होता है। और बाद बाकी सबका सब हमारा इस ओर है, ठीक है, मतलब इस ओर है, क्या क्या इस ओर है, V है, F है, R है, मतलब V का मान, F का मान और R का मान सबका सब इस ओर है, ठीक है, यानी राइट साइड में है। इस यहाँ पर इधर क्या होता है, सबका मान प्लस होता है, तो इस सब का मान यहाँ पर क्या हो गया, प्लस हो गया। यहाँ तक क्लियर है। अब बात करें H का और H डैश का, तो देखिए H डैश यहाँ पर ऊपर की ओर है, ऊपर की ओर होने से प्लस होता है। H भी यहाँ पर ऊपर की ओर है, आप तीर चिन्ह देख सकते हैं, तो ये भी आपका क्या होगा, प्लस होगा, यानी यहाँ पर H भी आपका प्लस होता है और आपका यहाँ से H डैश भी प्लस होता है। बस यही इसका कंसेप्ट है। आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने आपसे कहा ना कि यहाँ पर आपका केवल और केवल U का मान माइनस होगा, बाद बाकी सबका मान प्लस होगा। तो किस प्रकार से होता है इस चीज को आप यहाँ पर से देख सकते हैं। तो यही था हमारा चिन्ह परिपाटी या फिर sign convention. कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ रहा है आपको। लेकिन यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर और एक मतलब सिंपल सा और एक आसान सा कंसेप्ट बताऊंगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको ये समझना जरूरी है, तभी जाकर आप न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को कर सकते हैं एकदम अच्छे तरीके से। और इस चीज को आप तो पहले नोट कर लीजिए। देखिए आप कुछ भी नहीं याद रखते हैं, बस सिंपल सा आप इस चीज को याद रखिए, बस यहाँ से आप सब कुछ बता सकते हैं। यही हुआ आपका मेन, ये हुआ one of the most important point, ठीक है। अगर आप इस चीज को याद रखते हैं तो आपको उतना कुछ भी ध्यान नहीं रखना है, ना तो आपको ग्राफ बनाना है, ना तो कुछ करना है, कुछ झंझट नहीं। लेकिन ये चीज कहां से आया मैंने आपको कंप्लीट बताया। अब चलिए यहां पर हम लोग एक बहुत ही सुंदर सा कंसेप्ट समझते हैं। देखिए कंसेप्ट क्या है आपका, यहां से मतलब काम नहीं बनेगा, आपको यहां से और एक चीज समझना होगा जिसका नाम है आवर्धन क्षमता या फिर आवर्धन, ठीक है, जिसको हम लोग एम बोलते हैं। अगर इस चीज को अगर आप समझ गए तब आपका मतलब लगभग लगभग कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आपको ये भी निकालना आता है, एम भी आपको निकालना पड़ता है, और एम का मान माइनस प्लस, अब इसका भी जो साइन कन्वर्जन है इस चीज को भी थोड़ा सा हम लोग मतलब sign convention है इसको भी हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग इधर बात करते हैं अवतल दर्पण में, ठीक है, अवतल दर्पण में, और इधर बात करेंगे हम लोग उत्तल दर्पण में, उत्तल दर्पण में, उत्तल दर्पण, मतलब दोनों दर्पण में हम लोग बात कर लेते हैं। एम का जो सूत्र होता है, एम का सूत्र होता है एच डैश बटे एच बराबर माइनस भी बटा यू. अब देखिए दर्पण में तो दर्पण कोई भी रहे, चाहे अवतल रहे चाहे उत्तल रहे, दोनों में सूत्र हमारा ही होगा, मतलब एम बराबर एच डैश बटे एच बराबर माइनस भी बटा यू ही होगा। ये तो समझ गए आप। जो अवतल दर्पण होता है ना, अवतल दर्पण, अवतल दर्पण में एम का मान हमारा माइनस भी होता है और प्लस भी होता है, इस बात को आप याद रखिएगा। इसमें m का मान आपको माइनस भी देखने को मिलेगा और प्लस भी देखने को मिलेगा। और ये जो उत्तल दर्पण होता है ना, उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण में आपको m का मान हमेशा प्लस ही देखने को मिलेगा। अब यहां से और एक मस्त कंसेप्ट है जिसको आपको समझना है। क्या कंसेप्ट है ठीक है, कंसेप्ट को समझिए एकदम ध्यान से। देखिए यहाँ पर मैं आपको लिख देता हूं, आप लोग नोट डाउन कर लीजिए अपने कॉपी में। क्या कंसेप्ट है कि अगर मान के चलिए कि m का मान अगर प्लस होता है, m का मान क्या होगा, प्लस वाला होगा, तो वह क्या होगा, आभासी होगा। तो वह क्या होगा, आभासी होगा। मतलब आसी आप याद रखिए ना, आसी होगा, ठीक है, क्या होगा, आसी होगा, यानी आभासी होगा, आभासी और सीधा होगा, आभासी तथा सीधा। क्या तो प्रतिबिंब, प्रतिबिंब जो बनेगा वो क्या होगा, आभासी तथा सीधा होगा। और अगर m का मान अगर माइनस होता है ना, m का मान अगर माइनस होता है तो क्या होगा, वाव होगा, वाव इस प्रकार से, ठीक है, यानी कि वास्तविक तथा उल्टा। बस इस चीज को मैं आपको बता रहा था। यहां पर यहां से आप प्रकृति हमेशा बता सकते हैं। देखिए प्रकृति अगर आपको बताना है तो आपको m निकालना पड़ेगा, और m का मान अगर प्लस आता है तो आसी होगा, यानी कि आभासी तथा सीधा होगा। M का मान अगर माइनस आता है तो वाव होगा, यानी कि वास्तविक तथा उल्टा होगा। क्लियर है? तो ये था कंसेप्ट। आप एकदम फटाफट नोट डाउन कर लीजिए, और वीडियो कैसा लगा है आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। अगर वाकई में वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दें, और आप अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। और बहुत ही जल्द मैं आप लोगों के लिए जो प्रकाश का जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन होता है ना, उसका भी सोल्यूशन मैं लाने वाला हूँ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है और अगर आपका रिक्वायरमेंट होता है कि सर दर्पण वाला तो हमें समझ में आ गया, अब हमें लेंस वाला सीखना है कि लेंस में हम लोग चिन्ह को किस प्रकार से मतलब करेंगे, ठीक है, तो चिन्ह में किस प्रकार से चिन्ह परिपाटी होगा मतलब लेंस में, तो उस चीज को मैं आपको अगले लेक्चर में बताऊंगा। अगर आपका कमेंट आता है तो, नहीं तो अभी फिलहाल मैं इतना ही रहने देता हूं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.